मांग पुर्णिमा की बहुत बड़ा महत्व है कहागया कि मांग मकर गत रवीजव होई है मंग महीने में मंतर रासी में सुर्व उत्तरायन होते हैं तो सबसे पहली बात होती है कि नारायन के उत्तरायन का समय प्रारंबह हो जाता है तो उत्तरायण का मतलब सभी देवता लोग उठ जाते हैं सभी धार्मिक कार बैदिक कार विवा उस्सो जितने भी कारिकर में सभी सुरू हो जाते हैं इसलिए मांक महिने की बहुत वड़ी महिमा है इस बार मांक की पूर्णिमा जो है 24 परोरी दिन सनिवार को पल रही है इसका प्रारंब जो है 23 फरवरी दिन सुक्रवार को दिन में तीन वजे से ले करके प्रारंब होगा और 24 तारिक को साम को चार वज के बावन मिनट तक पूर्णिमा रहेगी इस दिन मातालश्मी की प्रेपा प्राप्त करने के लिए तो सबसे पहले इस दिन हम लोगों को ब्रम्मोहरत में उठकर्के श्रीमत नारायन मंत्र का जब करना चाहिए या नमोभगोते बासुदिवाय का जब करते हुए गंगा अश्नान करना चाहिए गंगा अश्नान करके आने के बाद हम लोगों को लोगों को घर में अपने मंदिर की सफाई करनी चाहिए सफाई करने के बाद विद्वत जो है लक्षमी और नारायन की प्रतिमा को खोड़सोप चार विधीशे पूजन करना चाहिए उसमें जो है पंचा मृत्शे अश्नान कराना चाहिए भगवान को, अश्नान करा करके विधिवत वस्त्रधारण कराना चाहिए, चंदन गंधान लेपन कराना चाहिए, दिव्य माला पहनाना चाहिए भगवान को, उसके बाद उनके समुख प्रशाद रख करके दीप प्रज पारायन का जब करना चाहिए, हवन करना चाहिए, ऐसा करने से व्यक्ति के भाप नश्ट होते और धनधान और लक्ष्म की प्राप्ति होते है।